Hello everybody, class 11th economics के अंदर आपका एक बार फिर से स्वागत है। चैप्टर टेन अपन अपना चल रहा है और इसकी दो वीडियो अपन ने देख ली है। आज अपन इसी चैप्टर को आगे बढ़ाते हुए देखेंगे कि जब अपन अपने देश की तुलना अन्य दो देशों से कर रहे हैं तो उसको लास्ट वीडियो के अंदर अपन ने जनसंख्या के आधार पर देखा था कि जनसंख्या में, लिंगानुपात में तीनों देशों की क्या स्थिति है। आज अपन देखेंगे जीडीपी। तो जीडीपी के रूप में तुलना के पहले अपन देख लेते हैं कि जीडीपी कहते किसको है। तो जीडीपी ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट अर्थात सकल घरेलू उत्पाद। सकल घरेलू उत्पाद की परिभाषा देखते हैं तो एक देश की भौगोलिक सीमा के अंदर रहने वाले निवासियों द्वारा एक वर्ष की अवधि में उत्पादित अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के मौद्रिक मूल्यों के योग को जीडीपी कहते हैं। अर्थात जीडीपी हमें ये बताती है कि किसी देश में, किसी देश की भौगोलिक सीमा में एक वर्ष की अवधि में क्या-क्या उत्पादन हुआ है और उसका मौद्रिक मूल्य का योग क्या है। तो यदि हमें किसी देश की कितनी उन्नति हो रही है, क्या ग्रोथ हो रही है, उसकी क्या स्थिति है, यदि हमें देखना है तो हम उसके लिए जीडीपी देखते हैं। तो आज अपन देखेंगे कि भारत, पाकिस्तान और चीन तीनों की जीडीपी की तुलना कर लेंगे। क्यों? क्योंकि यदि हमने जीडीपी की तुलना कर ली तो हमें पता चल जाएगा कि उनमें तुलनात्मक विकास का क्या आंकड़ा है। अर्थात यदि हमें तुलनात्मक विकास अनुभव देखना है तो तीनों देशों की जीडीपी की तुलना करनी होगी, क्योंकि जीडीपी ही किसी भी देश के हर तरह के विकास को उसका यदि मापना है, उसके विकास का मेजरमेंट करना है तो जीडीपी उसका आधार है। तो मैंने यहाँ पर एक छोटी सी टेबल बना दी है। भारत, पाकिस्तान और चीन एक तरफ तीनों देशों के नाम ले लिए और यहाँ पर बताया कि उन्नीस सौ अस्सी पिचासी में चीनों तीनों देशों के जीडीपी की क्या स्थिति और 2011 से 15 के अंदर इसकी क्या स्थिति थी। तो आप देखिए कि जहाँ भारत के अंदर उन्नीस सौ अस्सी पिचासी के अंदर जीडीपी की रेट क्या थी, 5.7 परसेंट, तो पाकिस्तान में 10.3, तो चीन में 6.3। लेकिन उस वक्त के जो आंकड़ों को देखो और 2011-15 के आंकड़ों को देखिए, भारत के अंदर जीडीपी बढ़ी है 5.7 से 6.7 पे आए। पाकिस्तान के अंदर 10.3 जहाँ थी सबसे अधिक, वो बहुत डाउन हो गया, 7% पे आ गया, और चीन 6.3 से 4 पे आ गया है। तो यहाँ पर जो पॉजिटिव बात यह है कि मात्र भारत ही ऐसा देश है जो अब विकास कर रहा है। दो हज़ार उन्नीस सौ अस्सी पिचासी के अंदर भारत की स्थिति अच्छी नहीं थी, चीन और पाकिस्तान से पिछ-, पिछड़ा था, लेकिन अच्छी बात यह है कि 2011-15 आते आते भारत की स्थिति अच्छी हो गई है और जीडीपी में एक बड़ा उछाल आया है। बाकी दोनों देशों में जीडीपी कम हुई है।
तो ये तो अपन ने देख लिया कि इस तालिका के अंदर अपन के किस तरह से दोनों देश, तीनों देशों के जीडीपी में चेंज आया है। तो इस तालिका का अध्ययन करके अपन बता सकते हैं कि तीनों देशों की विकास का जो तुलनात्मक अध्ययन है वो किस प्रकार हो रहा है। तीनों के अंदर अलग अलग जीडीपी है। चीन में प्रारंभ में जो कृषि और बाद में आ, मतलब ये बता रखा है इसके अंदर कि जो चीन था वहाँ पर चीन क्या, चीन, भारत और पाकिस्तान तीनों देशों की यदि अपन बात करें तो तीनों का जो श्रम बल है उसका अधिक परसेंटेज कृषि और कृषि आधारित गतिविधियों पे जुड़ा हुआ है। हमारे तीनों देश के अंदर भारत और पाक, भारत और चीन की तो जनसंख्या भी बहुत ज़्यादा है, हालाँकि पाकिस्तान में जनसंख्या कम है, लेकिन तीनों ही देश में अधिकांश लोग क्या करते हैं, खेती बाड़ी करते हैं। लेकिन चीन के अंदर क्या हुआ कि सरकार ने प्रयास किए, क्योंकि वहाँ पर सार्वजनिक क्षेत्र का बहुत अधिक महत्व है, तो वहाँ का अर्थव्यवस्था के अंदर अधिकांशतः जो सेक्टर है वो सार्वजनिक क्षेत्र के अधीन है। तो चीन के प्रारंभ के अंदर तो कृषि पर डिपेंड थे वो, लेकिन बाद में सरकार के प्रयासों से उन्होंने सेकेंडरी सेक्टर अर्थात विनिर्माण क्षेत्र के अंदर अधिक इन्वेस्टमेंट किया और काफ़ी लोग विनिर्माण क्षेत्र से जुड़े। तो यदि जीडीपी के अंदर योगदान की बात होगी तो चीन के अंदर द्वितीय क्षेत्र का योगदान हम उसके जीडीपी के अंदर बहुत अधिक अधिक है। लेकिन यदि अपन बात भारत और पाकिस्तान की करते हैं तो भारत और पाकिस्तान के अंदर अधिकांश लोग जुड़े तो कृषि से हैं, लेकिन यदि जीडीपी के अंदर योगदान की बात करें तो भारत और पाकिस्तान के अंदर जो तृतीय क्षेत्र है, सेवा क्षेत्र के, उसका योगदान अधिक है। हालाँकि लोग सेवा क्षेत्र में कम जुड़े हुए हैं, तीनों ही देश के अंदर लोग तृतीय क्षेत्र सेवा क्षेत्र में कम जुड़े हुए हैं, लेकिन जीडीपी में योगदान की बात करो तो चीन में सेकेंडरी सेक्टर सबसे अधिक योगदान करता है, तो भारत और पाकिस्तान में थर्ड सेक्टर अर्थात सेवा क्षेत्र सबसे अधिक योगदान करता है। लेकिन यदि अपन रोजगार की बात करें तो तीनों ही देशों का अधिकांश श्रम बल एग्रीकल्चर और एग्रीकल्चर बेस्ड एक्टिविटी से जुड़ा हुआ है। तो यही बात ये कि तीनों देशों में जीडीपी में योगदान भारत और पाकिस्तान में थर्ड सेक्टर के अंदर है तो चाइना में सेकंड सेक्टर का है। तीनों ही देश का जो फर्स्ट सेक्टर के ऊपर रोजगार अधिक है और चीन में प्रारंभ के अंदर कृषि के ऊपर ज़्यादा जोर था तो बाद में विनिर्माण के ऊपर जोर आ गया। तो ये तो अपन ने तीनों देशों के जीडीपी की तुलना कर ली। अब अपन आगे बात करते हैं मानव विकास के संकेतांक। तो मानव विकास संकेतांक क्या है? किसी भी देश का यदि अपन को देखना है, डेवलपमेंट देखना है, उसका विकास देखना है, मानव का किस प्रकार से विकास हो रहा है, तो उसके कुछ सूचकांक या संकेतांक होंगे जिसको अपन मानव विकास संकेतांक कहते हैं, या कह लो कि वे आयाम या आधार जिससे अपन इन सब की तुलना करेंगे। अपन देखेंगे कि देश कितना विकास कर रहा है, अपना उसको मापना है तो हमें कुछ आयाम और आधारों को लेना होगा, वही आयाम और आधार सूचकांक या संकेतांक कहलाते हैं। तो सबसे पहले 1990 में एक पाकिस्तान के अर्थशास्त्री महबूब उल हक उन्होंने सबसे पहले मानव विकास संकेतांक की बात रखी कि इस प्रकार अपन मानव विकास संकेतांक के द्वारा देशों के विकास को माप सकते हैं और इसमें अमर्त्य सेन का भी योगदान रहा। अब अपन बात करते हैं मानव विकास को मापने के आयाम कौन-कौन से। तो जीवन प्रत्याशा, जीडीपी, स्वास्थ्य, शिशु मृत्यु दर, मातृत्व मृत्यु दर, प्रति व्यक्ति आय, शिक्षा, जीवन स्तर और पोषण। ये कुछ ऐसे आयाम या आधार है जिसकी तुलना करके हम देश के विकास को माप सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इसमें से कुछ आयाम को लिया भी है, जिसके अंदर अपन ने मानव विकास सूचकांक ले लिया, एचडीआई रैंक ले ली, जीवन प्रत्याशा ले लिया, विद्यालय में औसत वर्ष ले लिए, कुपोषित बच्चे की संख्या ले ली और मातृत्व मृत्यु दर और प्रति व्यक्ति जन्म दर, प्रति व्यक्ति प्रति एक लाख के ऊपर जन्म पर के ऊपर मृत्यु दर देख ली। तो ये कुछ अपन ने यहाँ पर आयाम या आधार या सूचकांक या संकेतांक ले लिए। इन संकेतांकों की अपन इन तीनों देशों में तुलना करेंगे, जिससे अपन को पता चलेगा कि तीनों देशों के अंदर क्या स्थिति रही है। <clears throat> सबसे पहले मानव विकास सूचकांक की बात करो, भारत में 0.640, चीन में 0.752 और पाकिस्तान में 0.56। तो यहाँ पर एक बात और बता देंगे कि जो मानव विकास सूचकांक है वो ज़ीरो और वन के बीच में ही आएंगे, क्योंकि इन्होंने इस तरह से इसका मैथ बना रखा है कि इसकी जो गणना होगी वो ज़ीरो से वन के बीच में होगी। तो अपन देख सकते हैं कि भारत के अंदर मानव विकास सूचकांक तीनों के अंदर लगभग सेम है, 0.5, 0.7 और 0.6। आगे बात करते हैं एचडीआई रैंक की, तो पाकिस्तान सबसे आगे, चीन उसके उसके बाद भारत और उसके बाद चीन है। जीवन प्रत्याशा देखिए लगभग अड़सठ पॉइंट आठ वर्ष, चीन में छिहत्तर पॉइंट चार वर्ष और पाकिस्तान में छियासठ पॉइंट छः वर्ष। जीवन प्रत्याशा के जीवन की मतलब मनुष्य कितने वर्ष तक जिएगा, इसका एक एवरेज। विद्यालय में यदि अपन औसत वर्ष देखते हैं तो भारत में छः पॉइंट चार वर्ष, यहाँ पर चीन में सात पॉइंट आठ और पाकिस्तान में आठ पॉइंट छः वर्ष। कुपोषित बच्चों की संख्या की बात करते हैं तो भारत में सैंतीस पॉइंट नौ, चीन में इक्यासी आठ पॉइंट एक, आठ पॉइंट एक और पाकिस्तान में पैंतालीस परसेंट। यानी कुपोषण सबसे अधिक कहाँ पर है? चीन के अंदर। पाकिस्तान और भारत की स्थिति काफ़ी अच्छी है। मातृत्व मृत्यु दर, तो ये जो आंकड़े हैं वो एक लाख जन्म के ऊपर है कि यदि एक लाख बच्चों के जन्म पे कितनी माताओं की मृत्यु हो रही है। भारत में एक सौ चौहत्तर, चीन में सत्ताईस और पाकिस्तान में एक सौ अठहत्तर। तो ये कुछ ऐसे आयाम थे या संकेतक या सूचक थे जिसके द्वारा अपन ने देश की तुलना करी, इन तीनों देशों की तुलना करी। तो अपन ने इन सब आंकड़ों से एक बात पता लगा ली कि भारत, पाकिस्तान और चीन तीनों देशों के अंदर विकास की यात्रा प्रारंभ है। तीनों ही देश अपने अपने देश के विकास में जुड़े हुए हैं। तीनों के अंदर कुछ बातों में समानता है और कुछ बातों में असमानता है। आज अपन ने जीडीपी की बात कर ली और इन विकास को मापने के आयाम की बात कर ली। तो अब अपना इस चैप्टर के अंदर इसका जो मूल्यांकन है वो बचता है कि अपन ने तीनों देशों की विकास यात्रा को तो अध्ययन कर लिया है, लेकिन उसका अपन को एक मूल्यांकन करेंगे और एक निष्कर्ष के ऊपर पहुंचना है। तो आज की वीडियो में इतना ही काफ़ी है। इसका जो मूल्यांकन और निष्कर्ष अपन अगली वीडियो में देखेंगे। तो अगली वीडियो के साथ ही ये लेसन अपना कंप्लीट हो जाएगा। तो तब तक आप मेरे साथ बने रहिए और मेरी वीडियो को देख करके अपना अध्ययन जारी रखिए। Thank you.